मेश राशी वाले हनुमान जी की पूजा करें और ग्रहन काल के बाद लाल कपड़ा, लाल मसूर की दाल और साबुत हल्दी का दान जरूर करें किसी निर्धन व्यक्ति को आज के दिन खाना जरूर खिलाएं इससे आपके मन की इच्छा पूरी होने के साथ ही आप अचानक आने वाली दुरगटनाओं से बच जाएंगे तो मेश राशी वाले ये जरूर करें बात करते हैं व्रेश राशी की व्रेश राशी के अंदर के जितने जो लोग आते हैं देवी दुरगा के कवच का पाट करेंगे यानि दुरगा कवच का पाट आपको हर परेशानी से बचाएगा हलके गुलाबी रंग के कपड़े और साबुत चावल का दान जरूर कर दीजिए ग्रहन के बाद किसी गाय को आप थुड़ा सा चारा या पालक जरूर खिलाइए या किसी गौशाला से आप जुड़े हैं तो वहाँ पर उनके लिए व्यवस्था करिए ऐसा करने से आपकी सेहत की और आपके दामपत्य जीवन की मुश्किलें बिल्कुल दूर हो जाएंगी मिथुन राशी के लोग भगवान विश्णू के 108 नामों का जाप करें और गव को चारा खिलाएं ऐसा करने से बहुत सारी दिक्कतें आपकी खत्म होने वाली हैं से देकर आप उसकी मदद जरूर करें ऐसा करने से मिथुन राशी वाले लोगों के रिष्टों में मधुरता आएगी और आपके कर्ज की समस्या हमेशा हमेशा के लिए खत्म हो जाएगी आई अब जानते हैं कर्क सिंग कर्या राशी का देनिक राशी फन कर्क राशी अपने स्वास्थे का ध्यान रखें लंबी आत्रा का योग दिख रहा है विवा की परेशानी खत्म होगी शुबरंग होगा आपके लिए लाड़ सिंग राशी नौकरी में परिवर्तन का योग है प्रेम संबंदी मामलों में आज आपको सफलता मिलने वाली है विवा के मामले शुलच जाएंगे शुबरंग होगा आपके लिए सफेद कन्यराशी वानी पर नियंतरन रखे धन के नुकसान से आज आप बच जाएंगे जल्दभाजी में कोई भी डिसिजन ना लीचियेगा निरन ना लीचियेगा शुबरंग होगा आज के लिए काला दुला राशी पुरानी दिक्कत भी आज खत्म होगी घर में खुशी का माहुल बना रहेगा शुबरंग होगा गुलावी व्रिश्चिक राशी आर्थिक पक्ष मजबूत होगा कारोबार में व्रद्धी भी होगी अपने रिष्टों में इमानदारी बरते हैं शुबरंग होगा आज के लिए क्रेव दनु राशी अप्याश का योग बना हुआ है ध्यान रखियेगा नौकरी में समस्याएं भी हो सकती हैं अपने से बड़ों से आज के दिन आपको नहीं उलजना शुबरंग होगा आपके लिए नीवा आई अब जान लेते हैं मकर कुम मिमीने राशी का देनिक राशी योग बना हुआ है संपत्ति भी आप आज के दिन खरीज सकते हैं तो अच्छाकी समस्या से बचे शुबरंग होगा आपके लिए नीवा बात करते हैं मीन राशी की परिवार में तनाव का योग बना हुआ है लंबी आत्रा से आज के दिन बचे अपनी वानी पर अपनी जुबान पर आपको कागू रखना होगा, संयम रखना होगा और आज के दिन शुबरंग होगा आपके लिए पीना